वेल्कम बैक्सपेंज, आज से हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जाएंगे, वो है CCNA सेक्यूरिटी, तो चलिए हम लोग CCNA सेक्यूरिटी के ओड ओपिशियल ओप साइट के ओपर देखते हैं, उसके syllabus क्या है, only for Cisco Sight में, तो चलिए हम लोग देखते हैं, तो इसके लिए हम लोग जाएंगे, एक इस बार में जाके www.cisco.com slash go slash ccie, ये शॉटपों है, ये शॉटपों है, ये शॉटपों है, इसे हम लोग जाएंगे तो क्या होगा, जो हम लोग का जो है, मतलब जो Cisco का जो है, certificate level, professional level, expert level, search करने में आ जाता है, सामने, तो चलिए, इसके बाद हम लोग देखते हैं, इंडर बाते हैं, तो देखी, ये Cisco का website में हम लोग आ चुके हैं, तो यहाँ पर हम लोग जो जाएंगे, एक्सपर्ट, ना, जॉरी, आ, Associated Certification, यहाँ पर हम लोग जो करेंगे, ये है CCNA Security, अनली फॉर हैं, ये है CCNA Security, तो दोस्तों, तो चलिए, हम लोग CCNA Security के अंदर देखते हैं, क्या है, ये है CCNA Security, तो फॉर्स्ट हम लोग CCNA Security के उपर आ गया, तो CCNA Security का जो फॉर्स्ट है, हम लोग जो देखेंगे, ये है Exam Code, ये है Exam Code, Exam Code है 200-260, ये है Exam Code, ये Exam Code अप्पर ये थाम में रखना परेगा, Exam Code, इसके बाद हम लोग देखते हैं, चलिए, इसके अंदर देखते हैं, 200-260, ये है हम लोग का Exam Number, मैंने पहले आप लोग के लिए में बोल दिया, Exam Number है 200-260, इसके बाद Associated Certification, ये है हम लोग का CCNA Security, हम लोग CCNA Security का ते हैं, इसके बाद हम लोग का CCNA Security का जो, मतलब हम लोग जो Global Exam देते हैं, उसका जो duration, timing है, वो 90 minutes है, वो 90 minutes है, और 60-70 questions आती है, only multiple questions आती है, जो हम लोग Global हम लोग exam देंगे तो क्या होगा, 90 minutes सब को time मिलेगा, 60-70 तक question आएगा, इसके बाद हम लोग जो देखते हैं, available language, जो इंग्लिश and Japanese हैं, हम लोग prefer करते हैं English, इसके बाद हम लोग register, आप यहां से भी Global exam के लिए register कर सकते हैं, तो मैं आप लोग के लिए मैं दिखाऊंगा, इसके बाद हम लोग देखेंगे, exam policies, यह कुछ ऐसा, कुछ खास नहीं है, यह है exam tutorial, हम लोग देखते हैं, तो चलिए, फास्ट हम लोग, exam number देख लिए हैं, 200 by 260, हम लोग कौन सा कर रहे हैं, CCNS security, यह है CCNS security के लिए particular exam number, और यह 90 minutes का होती है, 60 से 70 तक, मतलब 60 से 70 तक आपको question आती है, multiple question, language, English, तब इसके बाद हम लोग जो देखते हैं, तो चलिए, हम लोग जो register, यह है, पार्सन भी UE, पार्सन भी UE, यहाँ से आप global exam को भी register कर सकते हैं, तो दोस्तों, देखते हैं, चलिए, पार्सन भी UE रूप कर क्लिक करते हैं, तो देखें, एक नया page कोल गया, जो यहाँ पर जो है, actually हम लोग जोग करेंगे, यहाँ पर आप लोग global exam देने जाएंगे, तो क्या होगा, यहाँ पर आपको Cisco का एक account create करना परेगा, आप लोग के लिए, यह है Cisco का account, यह आपको account create करने के बाद, यहाँ से आपको register करना परेगा, और यह actually debit से नहीं होता, यह credit से आपको payment करना परेगा, तो just per यह free account है, इसके लिए कुछ पैसर की कोई ज़रूद नहीं लगती है, इसके बाद हम लोग जो देखते हैं, यह तो हो गया, अब हम लोग जो देखते हैं, exam tutorial, review the type of exam question, जो हम लोग जो exam दे रहे हैं, global exam में, मतलब कैसे आती है, कैसे multiple question आती है, question pattern क्या है, वो हम लोग जो देखेंगे, तो यहाँ पर देखिए, हम लोग उसके लिए क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पर देखिए, if the page below apper's blank, please right click on the page, and change the setting from loop to play, to watch the tutorial, तो एक्चुरी यहाँ पर जो बोल ले हैं, यह जो लाइन है, तो यह अक्चुरी बोल देखिए, यहाँ पर जो white skin है, तो देखिए, यहाँ पर नीचे कुछ भी नहीं है, अक्चुरी देखिए, यहाँ पर कुछ भी कुछ भी नहीं है, blank skin है, यहाँ पर हम लोग right click करेंगे, तो एक loop बोल के एक option आएगा, तो देखिए, please right click, यहाँ पर बोले है, यहाँ पर लिखा हुआ है, please right click, right click करेंगे तो क्या होगा, देखिए, एक loop बोल का option यहाँ पर पहले से click है, हम लोग क्या करेंगे, only for play को click करेंगे, तो देखिए, यहाँ पर हम लोग को question आगे, हम लोग को, तो किसी तरह कैसे होती है, हम लोग कैसे exam देती हैं, तो देखिए, multiple question, जो ऐसे हैती है, how many meters are in 8 kilometers, so देखिए, यहाँ पर four types है, आप यहाँ पर जो आपको question है, जो answer है, आपको click करने के बाद, यहाँ पर आपको next में click करना पाएगा, तो देखिए, next में भी ऐसी कुछ है, तो यह भी कुछ है, ऐसी बात है, तो आपको, एक के बाद, एक के बाद, एक page आपको answer देने के बाद, next में click करना पादेगा, हाँ, आप मान लीजिए, जैसा, ऐसा कोई नहीं है, जो हम लोग page में, जो मान लीजिए, आप एक number page में थे, इसके बाद, जो दो number में आ गया, हम लोग आ चुके हैं, तो एक number में आप पहले से नहीं जाते हैं, नहीं जाएंगे, मनली यह जै, जो हम लोग में, जो एक है, एक number page है, एक से यह दो आ गया, हम लोग दो नमबर पेज में हम लोग आ चुके हैं हम लोग बैग नहीं कर सकते हो वान पेज के उपर तो इसलिए आपको एक बार में ही आपको answer देने के बाद हम लोग फिर से next करना पड़ेगा नहीं तो आप वो question नहीं देख सकते हैं दूसरे बार में एक बार ही आपको time मिलेगा time मिलके वो question आपको देना पड़ेगा इसके बाद हम लोग next में click करेंगे तो सारा question हो जाने के बाद आपको submit में click करना पड़ेगा तब उस time में आपको बोल दिया जाएगा जिया आप fail हो गया नहीं पास हो गया आपको fail हो गया तो आपको फिर से त्यारी करना पड़ेगा नहीं तो पास हो गया तो वाप पर आपको बोलतेगा तो ये ऐसा कुछ ऐसा कुछ नहीं आती है यह थोड़ा सा लोग के लिए डाम मतलब यह कैसे होती है कैसे कोश्चिन पैटान आती है थोड़ा सा इंट्रेक्शन दिया कि तो दोस्तों इसके बाद हम लोग जो देखते हैं तो हम लोग ने देख लिया पहली यह है हम लोग का एक्जम नमबर 200 बाई 260 हम लोग सिसेने सेक्यूटी कर रहे हैं इसके बाद जो डिविशन है यह 90 मिनिट्स है यह साथ से सत्तों प्रस्चन आती है हम लोग के पास देना पड़ता है और इंग्लेश में देना हैं यहाँ पर पी हम लोग ब्रेजिस्टर भी कर सकते हैं आप लोग ग्लोबल एक्सम देने के लिए यह सेवी इसक एक क्लिक करेंगे तो यह नया पेज उपन हो जाएगा और शिसको का पेज ऑपन हो जाएगा वह आपर आपशकती है इसको के जाके एक क्रेट ऐकाउंट क्रेट करना पड इसके बाद हम लोग जो देखते हैं में टॉपिक रिप्रूव दा एक्जाम टॉपिक हम लोग का जो एक्जाम टॉपिक क्या है हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे तो देखें एक नए पैज कुल गया हम लोग का तो देखिए CCNA security का concept यह हां हम लोग का seven point फर्स्ट हम लोग काने CCNA security एं स्वाइब सेकुरिटी कांसर्प स्वारी सेकुरिटी एक्सेस बीपीन सिक्यूर सिक्यूर राउटिंग एंड स्विचिंग शिसको फायरल टेक्नोलोजी आल पीस सिक्यूरिटी एंड इन पॉइंट सिक्यूरिटी तो देखिए हम लोग देखते हैं सब कुछ तो यह रहां seven point तो यह आप शोडिटेल्स को क्लिक करके यह आप देख भी सकते हैं तो चलिए मैं शोडिटेल्स करके मैं एक एक जो जो टॉपिक है सिक्यूरिटी कावंशब में यह टोटल ٹॉपिक है दिख देखिए कॉमेंट सिक्यूरिटी पीन दिख प्लेस सिक्यूरूरिटी टेट तो ऐसी ताल एक मान लिजी एक के बाद एक अंदर यह रहती हैं तो यह ठोटल और.. इसके पाद security, asus है, vpn है, secure routing switching है, cisco firewall technologies है, and ips भी है, and content and in pointed security, यह total है, आप हम लोग यह total कोई coverage करेंगे, और इसका भी number यह पर देखी, यह पर जो देखी, यह 12% यह से question आती है, 14% आती है, तो देखी, ऐसी तरह, यह देखी, मैं आप लोग के लिए में और भी दिखा देता हूं, तो यह सारा सब कुछ बंद कर देता हूं, यह, तो देखीए, 12%, 14%, 17%, 18%, 18%, 9%, 12%, ऐसी कुछ question बताना है, मतलब यह इस चप्टा से, जो मन लिचे, security concept से, 12% question आती है, तो चलिए, इसके बाद हम लोग जो देखते हैं, the download complete list of topics in PDF format, जो आप लोग मैंने, अभी अभी आप लोग के यह, टोटल 7 topics मैंने दिखाया है, यह तो actually website के उपर, आपको, Cisco website के उपर जाना पड़ेगा, search करना पड़ेगा, security, तब यह आपको show करेगा, आप, यहां से, यह जो, इसका जो PDF फाइल है, यहां से भी आप लोग download भी कर सकते हैं, यह रहा, जो देखिए, download complete list of topics in PDF format, यहां से भी आप लोग यह जो topic है, इसको topic को भी download कर सकते हैं, तो दो download कर लेता हूं, जो देखता हूं क्या है, तो यह रहा छोटा सा file रहती है, अज़े कोई बात नहीं है, तो दोस्तों चलिए, इसको open कर लेते हैं, तो देखिए, first में है, Cisco security exam code 200 by 260, यह रहा, हम लोगने जो, अभी अभी जो देखिए हैं, यह actually total PDF format में है, आप लोग यह से भी download कर सकते हैं, हम लोग सारा एक एक topic को भी coverage करेंगे, यह आपर total 7 coverage, 7 topic है, देखिए, total 7 coverage, जो अपर था, Cisco का website के उपर, यह total same to same है, ऐसा कोई बात नहीं है, यह आपर दूसरा कुछ है, वहाँ पर भी थोड़ा सा दूसरा कुछ है, ऐसे कोई बात नहीं है, same to same है, हम लोग जो total coverage करेंगे, एक पाइंट के मतलब, total topic, फास से लेगा है, start, last step, जब दोस्तों, हम लोग ने थोड़ा सा introduction देख लिया, तो कैसे हम लोग को CCNA security का exam code क्या है, 200 by 260, यह आपको ध्यान में रखना परेगा, और यहाँ से भी आप लोग register करके global exam देव भी सकते हैं, और Cisco का एक आपको account केट करना परेगा, ओ भी तो free है, and उसका जो global exam का जो paid करना परता है, यह वो actually credit card से भी हो सकते है, debit card से भी नहीं होता, यह आप लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा, आप कोई भी टाइम में register करके exam देख सकते हैं, global exam, and आपको जब हम लोग register करेंगे global exam के लिए, फास्ट आपको choose करना पड़ेगा, center आपका हाँ पर जाके exam देख सकते हैं, अप्टर वह पर जाके आपको exam देना पड़ेगा, and then total complete हो जाने के बाद, submit करने के बाद, मतलब आपको जो exam है, exam खतम होने के बाद, submit करेंगे तो क्या होगा, यह अपर आप लोग को दिखा देगा, यह हम लोग ने जो exam दिया है, यह आपको तुरन बता देगा, वह आप तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, हम लोग ने छोटा सा introduction देखा है, CCNA security के ऊपर, क्या क्या topic है, क्या क्या topic हम लोग पढ़ेंगे, हम लोग सारा topic करेंगे, full coverage करेंगे CCNA security के ऊपर, तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, आने वाले दिन में हम लोग बहुत कुछ करेंगे, प्लिस मोर साब्सक्राइबर योट चैनल, आप लोग के लिए मैं वीडियो क्योट करता हूँ, जो मेरा Facebook पेच है, Networking Guruji के नम सी है, आप YouTube में जाके, Network Guruji सर्च कर सकते, वहाँ पर CCNA आने CCNP, and CCNA Security का भी वीडियो देख सकते हैं, फिलाल अभी तक CCNA चल रही है, इसके बाद हम लोग CCNP भी coverage करेंगे, and then CCNA Security, तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, आने वाले दिन में हम लोग बहुत कुछ करेंगे, तो प्लीज मोज सब्सक्राइबर योज चैन, and शेयर भी कर सकते हैं, अब लोग मेंगा वीडियो, तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, तो थैंक्स पर वाच, आना ही, में में भी चैन सब्सक्राइबर अपित अप्ड़ करेंगे, तो दोस्तों, या कि आते हैं, थोस्तों करेंगे, आना ही, तोस्तों कि दोस्तों क क्या दोस्तों में, झाल झाल